iPhone 13 versus iPhone 14, let's talk about this. तो गाइस ये है iPhone 13 जिसको apple ने पिछले साल रिलीज किया था एंड ये है iPhone 14 जो कि इसका जुड़वा भाई है एंड इसको अभी अभी सितंबर में apple ने रिलीज किया है। अगर इन दोनों के बीच प्राइस डिफरेंस की बात करें तो अभी flipkart की big billion days sale में ये आपको 50,000 तक मिल सकता है। कार्ड्स वगैरह लगाने के बाद हो सकता है कि इससे भी कम का पड़े। और अगर दूसरी तरफ बात करें iPhone 14 की तो ये पड़ता है 80,000 रुपीज का, जिसमें आपको करीब पांच हजार रुपए का डिस्काउंट मिल जाएगा एंड ये पड़ेगा 75,000 का अगर आपके पास HDFC का क्रेडिट कार्ड है तो। तो देखा जाए तो 25,000 रुपीज का डिफरेंस है इन दोनों में। तो क्या आपको 25,000 एक्स्ट्रा लगा के iPhone 14 की तरफ जाना चाहिए या फिर iPhone 13 ज्यादा बेटर डील हुई? तो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं इन दोनों के बिल्ड एंड डिजाइन की। यहाँ पे दोनों ही फोन्स आपको मिलते हैं एल्यूमिनियम फ्रेम के साथ एंड यहाँ पे फ्रंट एंड बैक में आपको ग्लास मिलता है। सामने की तरफ पे आपको सेरामिक शील्ड मिलती है जो कि एग्जैक्टली सेम है। फिजिकली अगर बिल्ड की बात करूं, बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो दोनों एग्जैक्टली सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं है इन दोनों में। दोनों के नॉच का साइज एकदम सेम है, दोनों के कैमरा मॉड्यूल का डिजाइन एकदम सेम है। सिर्फ यहाँ पे आपको कुछ नए कलर्स देखने को मिलते हैं जैसे कि पर्पल एंड ब्लू। तो यही दो कलर्स हैं, इनको ही अगर आप लेते हो तो पता चलता है कि हाँ ये iPhone 14 है। लेकिन अगर आपने स्टार लाइट या मिडनाइट कलर लिया है तो आप डिफरेंस बता भी नहीं सकते कि ये 13 है या फिर 14। बात करूँ अगर इन दोनों के वेट की तो iPhone 13 आता है 174 ग्राम्स के साथ एंड iPhone 14 आता है 172 ग्राम्स के साथ। तो ये एकदम नेग्लिजिबल डिफरेंस है, यहाँ पे आपको पता भी नहीं चलेगा 2 ग्राम्स क्या ही होता है। दोनों के दोनों IP68 water resistant है, यानी कि आप इन दोनों को पानी के अंदर 6 मीटर तक डाल सकते हो फॉर 30 मिनट्स। बाकी ओवरऑल अगर डिजाइन की बात करूं तो ये एग्जैक्टली सेम है, डिस्प्ले का डिजाइन एकदम सेम है, बॉर्डर सेम है, एल्यूमिनियम का ग्रेड सेम है, फ्रंट एंड बैक सब कुछ सेम है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आपको हल्का सा कैमरा मॉड्यूल ज्यादा बड़ा देखने को मिलता है iPhone 14 का, जिस वजह से अगर आप iPhone 13 का केस 14 में लगाने की कोशिश करोगे तो वो थोड़ा सा टाइट बैठेगा, अच्छे से फिट नहीं हो पाएगा। इसके अलावा इसका कैमरा बम्प भी ज्यादा बड़ा है, तो अगर आप इसको फ्लोर पर रख के और एक साइड से अगर प्रेस करते हो तो ये ज्यादा मूव होगा एज कंपेयर टू iPhone 13। अब बात करते हैं इन दोनों के डिस्प्लेस की। दोनों ही फोन्स में आपको सेम 6.1 इंचेस का सुपर रेटिना XDR display मिलता है जो कि HDR10 को सपोर्ट करता है, डॉल्बी विजन का सपोर्ट मिल जाता है। ऑल्सो ये OLED display है जिसमें आपको 800 निट्स की नॉर्मल ब्राइटनेस मिलती है एंड 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है जब भी आप डॉल्बी विजन HDR content देखते हो तो। इसके रिजोल्यूशन की बात करूं तो 1170 बाय 2532 के पिक्सल्स हैं जिसकी डेंसिटी 460 पिक्सल पर इंच है। तो यहाँ पे दोनों में ही आपको एग्जैक्टली सेम डिस्प्ले मिल रहा है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है दोनों के डिस्प्लेज में। Exact same brightness, same colour, same protection, same ceramic shield, also same notch, दोनों एग्जैक्टली सेम है। बात कर लेते हैं दोनों के Chipset की, तो दोनों में आपको A15 bionic chip मिलती है। तो ये एक बहुत बड़ी डिसअपॉइंटमेंट हो जाती है जो भी लोग अपग्रेड करना चाहते हैं या पुराने फोन से आना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको दोनों ही फोन में एग्जैक्टली सेम चिप मिलती है, A15 bionic chip. यहाँ पे सिर्फ एक हल्का सा आपको डिफरेंस मिलेगा, iPhone 13 में आपको 4 कोर GPU मिलता है एंड यहाँ पे iPhone 14 में आपको 5 कोर GPU मिलेगा, जिसका असर एकदम बहुत ही ज्यादा माइनर सा होगा एंड ग्राफिक्स Performance आपको हल्की सी ज्यादा इंप्रूव्ड मिलेगी एंड जिसको मैं बोलूंगा कि ना के बराबर इंप्रूव्ड है। ऑल्सो iPhone 13 के कंपैरिजन में iPhone 14 में आपको 2 GB ज्यादा रैम मिलती है।
iPhone 13 में जहां फोर जी बी रैम मिलती है, यहाँ iPhone 14 में सिक्स जी बी रैम। तो गाइस सबसे पहले कर लेते हैं इन दोनों का Geekbench टेस्ट। पहले कर लेते हैं इन दोनों का सीपीयू बेंचमार्क। दोनों का बेंचमार्क मैंने एक साथ रन किया एंड यहाँ पे मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ एंड आपको रिजल्ट्स बताता हूँ। तो iPhone 14 ने पहले कर दिए कुछ दो सेकंड्स पहले एंड iPhone 13 ने उसके बाद करा। रिजल्ट्स की बात करूँ तो iPhone 14 का रिजल्ट था 1750 सिंगल कोर का एंड 4645 मल्टी कोर का। वहीं अगर बात करूँ iPhone 13 की तो इसका स्कोर था 1727 सिंगल कोर का एंड मल्टी कोर का स्कोर था 4573। तो यानी कि अगर देखा जाए तो इतना कुछ खास डिफरेंस नहीं है इन दोनों की परफॉर्मेंस में भी एंड बहुत ही माइनर सा डिफरेंस है, 100 पॉइंट्स का डिफरेंस कोई भी इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है। एंड अब कर लेते हैं इन दोनों का हेड टू हेड comparison और कर लेते हैं इन दोनों की परफॉर्मेंस टेस्ट। तो परफॉर्मेंस टेस्ट के लिए मैंने इन दोनों के ही आई मूवी में सेम एग्जैक्ट क्लिप को डाला एंड दोनों को मैंने एक साथ रेंडर किया। तो रेंडरिंग का जो रिजल्ट था वो काफी ज्यादा ऑब्वियस था बिकॉज यहाँ पे एक सेकंड से भी कम का डिफरेंस था और दोनों ने ऑलमोस्ट एक साथ कंप्लीट किया। तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि परफॉर्मेंस वाइज आप देखोगे तो ना के बराबर डिफरेंस है, एक कोर जीपीयू का ज्यादा है, इसीलिए थोड़ा बहुत आपको इन बेंचमार्क्स में डिफरेंस मिल रहा है, नहीं तो कोई भी डिफरेंस नहीं है अगर आप कोई भी टास्क वगैरह करते हो। मेरे ख्याल से आधे सेकंड का भी डिफरेंस नहीं था, तो मैं इसको इतना बड़ा डिफरेंस नहीं बोलूंगा। अगर बात करूं गेमिंग की तो दोनों की गेमिंग की जो परफॉर्मेंस है वो एग्जैक्टली सेम है। आप जब तक पीछे पलटा के देखोगे नहीं, हालांकि इसमें भी क्या पलटाओगे, दोनों के दोनों सेम कलर्स हैं एंड दोनों का डिजाइन भी सेम है, तो उसमें भी पता नहीं चलेगा, लेकिन मैं बोलूंगा कि दोनों की परफॉर्मेंस जो है वो एग्जैक्टली सेम है। यहाँ पे कुछ भी डिफरेंस नहीं है, कोई हीटिंग का इशू नहीं है, दोनों एग्जैक्टली सेम परफॉर्म करते हैं। ऑल्सो दोनों में ही आपको 60 हर्ट्ज वाला डिस्प्ले मिलता है, तो इस चीज का भी आपको कोई भी नया डिफरेंस नहीं मिलेगा। अब क्योंकि बात हो रही है गेमिंग की, तो अब बात कर लेते हैं इन दोनों की बैटरीज की, क्योंकि वो भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एलिमेंट है इन दोनों में ही। तो यहाँ पे मैं बोलूंगा बैटरी भी आपको एग्जैक्टली सेम मिलने वाली है। यहाँ पे इन दोनों के एमएएच में जरूर से डिफरेंस है। iPhone 13 3240 mAh की है, वहीं iPhone 14 की बैटरी 3279 की है। तो यहाँ पे कुछ ऐसा डिफरेंस नहीं है, ना ही इनकी Chipset में डिफरेंस है। तो यहाँ पे एग्जैक्टली सेम बैटरी बैकअप मिलेगा। जो बैटरी बैकअप आपको iPhone 13 में मिलेगा सेम iPhone 14 में मिलेगा। और मैं बोलूंगा दोनों का ही बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है। आराम से ये जो बैटरी है ये आपको एक से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप देगी। अगर आप इसको हैवी यूसेज भी करते हो तो एक दिन का बहुत अच्छा बैटरी बैकअप मिलेगा आपको। अब बात कर लेते हैं कुछ अदर फीचर्स की जो कि आपको iPhone 14 में मिलते हैं लेकिन iPhone 13 में नहीं मिलते। तो सबसे पहला फीचर है क्रैश डिटेक्शन। तो जैसे कि आपको पता होगा, इन मेरी वीडियोस में भी मैंने आपको बहुत बार बता दिया है कि iPhone 14 में आपको क्रैश डिटेक्शन का फीचर मिलता है। आई होप ऐसा कभी ना हो, लेकिन बाय चांस अगर आपका कार एक्सीडेंट हो जाता है तो आपका फोन वो डिटेक्ट कर लेगा। कार के क्रैश होने से आपको काफी ज्यादा जी फोर्स का सामना करना पड़ता है, यानी कि कोई भी बहुत तेज मूविंग ऑब्जेक्ट जब एकदम से रुक जाता है तो जो फोर्स आपको फील होता है वो जी फोर्स होता है। एंड एग्जैक्टली वो जी फोर्स आईफोन आपका डिटेक्ट कर सकता है। एंड जैसे ही वो डिटेक्ट करता है तो वो समझ जाता है कि जो ओनर है वो सेफ नहीं है या फिर किसी इमरजेंसी में है, तो वो डायरेक्टली आपकी जो लोकेशन है वो इमरजेंसी कॉन्टैक्ट्स तक भेज देगी अगर आप आईफोन में कुछ भी रिस्पॉन्ड नहीं करते हो एंड डायरेक्टली उनको कॉल कर देगी। तो इफ अगर आप एबल नहीं हो अपने फोन के पास पहुंचने के, ये ऑटोमेटिकली कॉल कर देगा। और यहाँ पे दूसरा फीचर जो आपको देखने को मिलता है वो है सैटेलाइट वाला फीचर। तो बेसिकली इस फीचर के बारे में बताने का कोई मतलब नहीं है बिकॉज ये अभी इंडिया में अवेलेबल नहीं है। अगर इस फीचर की बात करूं तो ये फीचर इस तरीके का है कि आप अगर कहीं किसी कोई जंगल में चले जाते हैं या फिर कहीं और दूर पहाड़ पे चले जाते हैं एंड किसी इमरजेंसी में फंस जाते हैं एंड वहां पे कोई भी नेटवर्क वगैरह अवेलेबल नहीं है, तो आप डायरेक्टली सैटेलाइट के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हो अपने नियरेस्ट इमरजेंसी सर्विसेज को। ऑल्सो आप अपनी लोकेशन वगैरह भी सेंड कर सकते हो अपने फ्रेंड्स फैमिली तक। तो ये मेरे हिसाब से बहुत अच्छा फीचर हो जाता है। अब बात कर लेते हैं इन दोनों के कैमरास की। इन दोनों के कैमरास में आपको बहुत ही कम डिफरेंस मिलेगा। दोनों ही लेंसेज की बात करूं तो 12 मेगापिक्सल के दोनों लेंसेज हैं, लेकिन यहाँ पे आपको अपर्चर का फर्क मिलेगा। जहां iPhone 13 में 12 मेगापिक्सल का f1.6 वाला लेंस मिलता है, वहीं iPhone 14 में 12 मेगापिक्सल का 1.5 अपर्चर के साथ मिलेगा। बाकी अल्ट्रा वाइड की बात करूं तो अल्ट्रा वाइड एंगल एकदम सेम है, कुछ डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे मैं एक चीज बोलूंगा कि iPhone 14 के फ्लैश को काफी अपग्रेड कर दिया गया है, वो पहले से काफी ज्यादा बेटर हो चुका है। तो अपर्चर कम होने की वजह से आपको लो लाइट Performance हल्की सी ज्यादा मिलेगी, वो भी प्राइमरी लेंस में, सेकेंडरी लेंस में वो भी कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे मैं कुछ सैंपल चला के दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मुझे कोई भी इतना खास डिफरेंस नहीं लगा दोनों की अगर क्वालिटी की बात करूँ तो ठीक है। बाकी हाँ, लो लाइट में मैं जरूर बोलूंगा कि ज्यादा इंप्रूव्ड कैमरा मिल रहा है iPhone 14 में, लेकिन स्लाइटली इंप्रूव्ड है। मैं ये नहीं बोलूंगा कि बहुत ज्यादा डिफरेंस है। ऑलरेडी आपको लो लाइट फोटोज लेने के लिए ना अपना हाथ बहुत ज्यादा स्टेबल रखना पड़ता है, तो हाँ अगर आप अच्छे से स्टेबल रखते हो तो आप iPhone 13 में भी बहुत अच्छे फोटोज क्लिक कर सकते हो। कैमरा में कोई इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है। बात करूँ अगर वीडियो कैमरा की, तो वीडियो कैमरा में भी आपको ऑलमोस्ट सेम ही क्वालिटी मिलती है, कोई इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है।
अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि दोनों ही फोन्स नॉर्मल वीडियो शूट कर रहे हैं जो कि 4K एट 60 FPS पे कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इन दोनों का क्या आउटपुट है।
तो गाइस ये इन दोनों का फ्रंट कैमरा, मेरे लेफ्ट में है iPhone 14, मेरे राइट में है iPhone 13 है, दोनों ही शूट कर रहे हैं 4K एट 60 FPS पे। तो आप देख सकते हो कि इन दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। मेरे लेफ्ट में iPhone 13 का फ्रंट कैमरा, मेरे राइट में है iPhone 14 का फ्रंट कैमरा। और इस बार आपको iPhone 14 में ऑटो फोकस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको दोनों के अपर्चर में भी काफी ज्यादा डिफरेंस है। यहाँ पे आप इन दोनों की क्वालिटी देख सकते हो कि किस लेवल का Performance में डिफरेंस आपको इन दोनों में देखने को मिलता है। हाँ, जहाँ पे आपको डिफरेंस मिलेगा वो है iPhone 14 का एक्शन मोड, जो कि मुझे बहुत ही कमाल का लगा, लेकिन उसमें भी अभी एक फॉल्ट है कि वो आउटडोर में काम करता है जहाँ पे बहुत सारी लाइट हो। जैसे कि मैं अपने स्टूडियो में जब बनाने की कोशिश कर रहा था तो यहाँ पे इसको और ज्यादा लाइट की जरूरत पड़ रही थी, इसलिए मुझे ये मोड को बाहर जाके टेस्ट करना पड़ा। बाकी एक्शन मोड में ये बेसिकली करता है ये कि पूरी पूरी क्लिप को क्रॉप कर देता है, एक स्टेबल शॉट क्रिएट करने की कोशिश करता है। तो मैं बोलूंगा ये बहुत अच्छा फीचर हो जाता है अगर आप आउटडोर शूट करते हो एंड इस तरीके का कोई आपको शॉट लेना हो तो बहुत कमाल का फीचर हो जाता है। इसके अलावा एक और डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा वो है इसके सिनेमैटिक मोड में। अब आप 4K 30 FPS पे सिनेमैटिक मोड शूट कर सकते हो iPhone 14 में, iPhone 13 में आप 30 FPS पे शूट कर सकते हो 1080p पे सिनेमैटिक मोड।
मेरे राइट साइड पे है iPhone 14 जो कि शूट कर रहा है 4K 30 FPS पे सिनेमैटिक, और वहीं मेरे लेफ्ट में है iPhone 13 जो कि शूट कर रहा है 1080p पे 30 FPS पे सिनेमैटिक मोड। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिफरेंसेस।
तो गाइस ये तो थे इन दोनों के इन डेप्थ comparison. तो अब बात कर लेते हैं Conclusion की कि क्या आपको इसमें अपग्रेड करना चाहिए या फिर नहीं, या फिर अगर 13 14 में से कोई एक खरीदने का सोच रहे हो तो आपको कौन सा खरीदना चाहिए। तो सबसे पहले मैं उन लोगों को बता दूं जो कि अगर 13 से 14 में अपग्रेड करना चाहते हो, भाई बिल्कुल भी मत करना। देखो पहला तो वो सैटेलाइट वाला फीचर है, वो अगर आपके काम आया, वो भी इमरजेंसी वाला फीचर है, तो मे बी शायद उस फीचर को आप कभी यूज भी ना करो, और अभी तो वो इंडिया में अवेलेबल नहीं है तो वो किसी काम का नहीं है। दूसरी बात हो गई क्रैश डिटेक्शन की, तो देखो क्रैश डिटेक्शन फीचर बहुत अच्छा है, पर iPhone 13 से 14 में इस रीजन से जाने का कोई मतलब नहीं है, बिकॉज इसके अलावा आपको कुछ भी डिफरेंस नहीं मिलेगा। इवन आपने अगर सेम कलर ले लिया तो आपको पता तक नहीं चलेगा कि आप 13 से 14 में अपग्रेड कर चुके हो। सिर्फ यहाँ पे आपको एक एक्शन मोड एक्स्ट्रा मिलता है, इसके अलावा फिजिकली इसमें कुछ भी आपको मोड कोई कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं मिलने वाला है, ना कोई डिस्प्ले अपग्रेड, ना स्पेशल कोई कैमरा अपग्रेड मिलेगा। हाँ सिनेमैटिक वगैरह आप अच्छा शूट कर सकते हो, एक्शन मोड शूट कर सकते हो, इसके अलावा कुछ भी डिफरेंस नहीं है। ऑल्सो जो लोग फोटोग्राफर्स हैं वो सोच रहे हैं 13 से 14 में जाने का, तो उनको भी मैं नहीं बोलूंगा, बिकॉज अगर आपको जाना हो तो आप नेक्स्ट ईयर जा सकते हो, बिकॉज 13 भी कहीं से भी कम नहीं है, कहीं से भी वो जो Performance दे रहा है वो जरा से भी कम नहीं है। अब बात करूं कि 13 या 14 में से कौन सा लेना चाहिए, तो भाई आंख बंद करके iPhone 13 ले लो, एग्जैक्टली सेम है और सिर्फ यही दो तीन फीचर्स हैं जो कि एक्स्ट्रा मिल रहे हैं उसमें, इसके अलावा कुछ भी डिफरेंस नहीं है। भले ही आपको गेमिंग के लिए लेना हो, फोटोग्राफी के लिए लेना हो, हैवी टास्क करने के लिए लेना हो, एडिटिंग करने के लिए लेना हो, कुछ भी हो, iPhone 13 ले लो, अपने पच्चीस तीस हजार रुपए बचाओ और खुश रहो। तो गाइस ये था मेरा ओपिनियन, iPhone 13 को ले लो, iPhone 14 की तरफ बिल्कुल मत जाओ। एंड हाँ, अगर आपको एक बड़ा साइज चाहिए तो 14 प्लस को देख सकते हो अगर नया खरीदने का सोच रहे हो तो, बट उसका भी रिव्यू बहुत जल्दी इस चैनल पे मिल जाएगा। अभी के लिए iPhone 13 बेस्ट है, iPhone 13 में हो तो 14 में बिल्कुल मत जाना। तो गाइस ये था आज का हमारा वीडियो, आई होप ये वीडियो पसंद आया होगा और आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर ये वीडियो पसंद आए तो please the like button, channel subscribe करो, हिट द बेल आइकन ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।